Hello everyone, my name is Naz and I welcome to you in my channel Naz Pathshala. Good English learning habits. शायद आपने अच्छी तरीके से सुना होगा कि आदतें ही, हैबिट्स ही इंसान को बनाती है। तो वो कौन सी ऐसी हैबिट्स है जो हमें अच्छी खासी इंग्लिश लर्निंग के लिए काम आएगी? भला इंग्लिश लर्निंग के लिए भी कोई हैबिट होती है? ऑफ कोर्स, बहुत सारी ऐसी हैबिट है जो हमारी लैंग्वेज स्किल्स को, स्पेशली इंग्लिश के लिए, जो हम स्पीकिंग स्किल्स के लिए यूज़ करते हैं, वो काफ़ी यूज़फुल होती है। तो आज हम इसी वीडियो में देखेंगे कि गुड इंग्लिश लर्निंग की कौन-कौन सी हैबिट्स होती है जिसे अगर हम ट्राई करें, कोशिश करें और यूज़ करें हमारी daily life में, तो वो किस तरीके से हमारे लिए यूज़फुल हो सकती है। So let's start. So our first habit, write down your small measurable monthly goal. आपने देखा होगा जब कभी भी, चाहे हम पर्सनल लाइफ से रिलेटेड बात करें या घरेलू रसोई वगैरह डील कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं, तो हर फील्ड में हमारा एक टारगेट होता है, मंथली टारगेट होता है, मंथली गोल होता है। लाइफ में हम कभी भी अगर हमें कोई बिग थिंग्स को हासिल करना हो, बड़ी-बड़ी चीज़ों को हासिल करना होता है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, छोटी-छोटी सी प्लानिंग करते हैं ताकि हम उसे स्टेप बाय स्टेप जो है हासिल करके क्या कर सकते हैं, उसे बड़े तरीके से हासिल कर सकते हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ें करके ही अगर आप ये सोचते हैं कि नहीं भाई मैं तो एक दिन में ही जो है सारा कुछ कर लूँ, तो वो इम्पॉसिबल है। जितनी इंसान की कैपेसिटी होती है हर इंसान उतना ही कर पाता है। तो अपनी लाइफ में आप मंथली गोल बनाइए कि हाँ मुझे इंग्लिश में क्या करना है। मंथली आप कुछ भी टारगेट बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल रीडिंग ले सकते हैं कि मुझे इतनी परफेक्शन के साथ रीडिंग आनी चाहिए। हो सकता है कई ऐसे बंदे होते हैं जिन्हें रीडिंग भी नहीं आती है, तो आप अल्फ़ाबेटिकली शुरू कीजिए, ए बी सी डी से लेके आप पूरा अल्फ़ाबेट सीखिए, उसके बाद उसको किस तरीके से प्रोनाउंस करते हैं आप वो सीखिए, राइटिंग कीजिए, आप उसको लिखने की कोशिश कीजिए। मंथली आप अपना टारगेट बनाइए कि मुझे ये बुक कंप्लीट करनी है या कॉमिक्स पूरा करना है या राइटिंग में ये सीखना है, कर्सिव सीखना है, या स्पीकिंग में मुझे ये ये चीज़ें सीखनी है, मुझे ये चीज़ बोलनी है, वोकैबुलरी परफेक्ट करनी है। आप पर्टिकुलर कोई भी टॉपिक लेके वोकैबुलरी सीख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, आप एक मंथली गोल बनाइए कि नहीं मुझे मंथली जो है इसी तरीके से ये चीज़ हासिल करनी है। जैसे कई पर्सन जो होते हैं वो क्या करते हैं कि मुझे इस मंथ में दो किलो कम करना है वेट या तीन किलो कम करना है, तो day by day, step by step कोई काम होता है, एक साथ कभी भी नहीं होता है। तो इसीलिए आप अपनी लैंग्वेज को सीखने के लिए हैबिट डालिए। ये सब चीज़ें क्या है, हैबिट है हमारी। जैसे हम डेली रूटीन में जो भी हमारी हैबिट्स है, हम उस काम को रूटीन के साथ करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आप अपना जो है monthly goal बनाइए और उसको हासिल करने की हैबिट डालिए। Create a routine. Routine की अगर बात की जाए, बिना रूटीन अगर हम कोई भी काम करें तो वो सक्सेस हो ही नहीं सकता। आपने देखा होगा कई ऐसे सक्सेसफुल जो बिजनेस पर्सन है दुनिया के अंदर, बड़े-बड़े जो वीआईपीज़ है, बिजनेस पर्सन है, बिजनेस टाइकून है, वो सक्सेसफुल क्यों है? आपने जानने की कोशिश की कभी? ऑफ कोर्स उनका एक रूटीन है, वो सारा का सारा काम अपने रूटीन वाइज करते हैं। आपने देखा होगा एक फेमस पर्सन जो है हॉकिंस जो रहे हैं साइंटिस्ट, आपने सुना ही होगा कि सारी दुनिया जब कोई काम करता है अपने रूटीन वाइज के, हम आधा एक घंटे तो यूँ ही रेस्ट कर लेते हैं या लिफ्ट में चढ़कर जब जाते हैं तो वेट कर लेते हैं। वो एक ऐसे बंदे थे जो स्टोरी लिख दिया करते थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, एक सक्सेसफुल पर्सन के लिए एक परफेक्शन के साथ रूटीन होना ज़रूरी है। जिस तरीके से हम सारे डेली रूटीन के काम करते हैं, उसी में ही आप अपनी एक हैबिट डालिए कि मुझे स्पीकिंग स्किल्स करनी है, स्पीकिंग बोलनी है, मुझे इंग्लिश को करना है। तो अगर आप अपने रूटीन में शामिल कर लेंगे, चाहे वो हाफ एन आवर हो, वन आवर हो, टू आवर हो, according to your routine, according to your comfortable, जिस तरीके से आप उसको रूटीन में डाल सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आप पूरा दिन ही रूटीन के अंदर डालें, नो, जिस तरीके से हो सकता है कभी बार आप ऑफिस में हैं, घर पे हैं, या कभी कभार जहाँ पर भी आप उसको सेट कर सकते हैं अपने डेली रूटीन के अंदर, तो वो रूटीन में इस चीज़ को डालिए, हैबिट बना लीजिए आपकी एक रूटीन के अंदर कि मुझे जो है सक्सेसफुल पर्सन की तरह ही इंग्लिश को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है। और जब आप अपनी रूटीन में उस चीज़ को शामिल कर लेंगे तो नो डाउट है वो आपकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन जाएगी। और जब कोई चीज़ हिस्सा बन जाती है, नो डाउट है वो कभी भी आपसे दूर नहीं होती है। तो आप उस चीज़ को अपने अंदर समेट लेंगे तो वो आपसे दूर कभी भी नहीं होगी। Have pleasure. दुनिया की सबसे जो है खास और अनोखी चीज़ है कि अगर हम जब खुश होते हैं तब ही हमें हर काम करने में मज़ा आता है।
और यही चीज़ अगर आपको कोई बर्डन की तरह दे दी जाए, बोझ की तरह कि नहीं तुम्हें तो इंग्लिश सीखनी है, आपको बोलनी ही है, तब आपको क्या लगेगा, ओ माय गॉड, इस चीज़ को कौन लेके बैठेगा, कौन दिमाग में डालेगा, कौन फालतू की बातें करने बैठेगा। बिल्कुल नहीं। काम अगर आप कोई भी काम हो दुनिया का, I am not talking about particularly learning language, दुनिया का हर काम, चाहे वो घरेलू हो चाहे बाहर का हो, अगर आप उस काम को मज़े लेके करते हैं, एम्यूज़मेंट के साथ करते हैं, एंजॉय के साथ करते हैं, तो वो काम आपको एक मज़ा देता है, एक खुशी देता है। तो लैंग्वेज सीखने की जो हैबिट है उसको आप बर्डन मत बनाइए कि नहीं यार मुझे तो इंग्लिश सीखनी है, किस तरीके से सीखूँ यार, मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया, किस तरीके से जो है मैं कभी सीख भी पाऊँगा या नहीं पाऊँगा। बिल्कुल नहीं। अगर आप अपने मन में ठान ले और मज़े के साथ, बर्डन के साथ नहीं, बोझ की तरह नहीं, आप उसको बिल्कुल एंजॉय के साथ, चाहे वो गेम की तरह। आपने देखा होगा अक्सर छोटे बच्चों को हम गेम के थ्रू जो है पढ़ना सिखाते हैं। क्यों सिखाते हैं, कभी नोटिस किया आपने? वो इसीलिए ही करते हैं ताकि बच्चे जो है पढ़ाई से डरे नहीं। तो आपको भी इंग्लिश से डरना ही नहीं है बिल्कुल भी। आपको अपने रूटीन में शामिल करना है इसको और मज़े के साथ, गेम के साथ जो है इंग्लिश सॉन्ग सुनने हैं, इंग्लिश कॉमिक्स सुननी है, इंग्लिश मूवीज़ देखनी है, तो आपका एंटरटेनमेंट भी होता रहेगा और आप कुछ सीखेंगे भी। इसीलिए कोई भी काम करो तो बड़े मज़े लेके करो ताकि उस काम को करने में आपको और ज़्यादा इंटरेस्ट आए। ये आपके इंटरेस्ट डेवलपमेंट के लिए काफ़ी अच्छा है। Before speak think in mind. बड़े बुजुर्ग कह के गए हैं, ज़िंदगी में अगर कभी भी कुछ भी बोलो सोच समझ के बोलो। तो अगर हमारे जो बुज़ुर्ग कह के गए हैं, नो डाउट है वो बात गलत हो ही नहीं सकती। तो यहाँ पर भी ये बात साबित होती है, कभी भी अगर आप किसी से भी कन्वर्सेशन करते हैं, किसी भी पर्सन से बोलते हैं कि कभी भी कोई ऐसा वक्त आ जाए कि आपको इंग्लिश बोलनी ही है, तो आप क्या करेंगे? आप सबसे पहले प्रिपेयर करेंगे अपने माइंड को कि मुझे क्या बोलना है, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे गुजराती हो, चाहे मराठी हो या दुनिया की कोई भी लैंग्वेज हो, माइंड हमारा ही काम आता है। ठीक है, हमें क्या बोलना है वो चीज़ हमें पता होती है, ना कि लैंग्वेज को। तो इसीलिए सबसे पहले बोलने से पहले अपने माइंड में रेडी करिए कि आपको बोलना क्या है, और उसको बोलने से पहले अपने माइंड में तोलिए कि जो कुछ भी आप बोल रहे हैं वो सही है या नहीं है। जब आप कंफर्म हो जाएं उसके बाद ही बोलिए। अपने माइंड में पहले से ही रेडी रखिए और एक्टिव रखिए अपने माइंड को जब आप किसी से भी इंग्लिश में डिस्कशन करते हैं। ये नहीं कि आप टोटली खो ही जाएं कि भाई मैम ने तो बोला था कि भाई पहले अपने आप को रेडी करना है, कंफर्म हो जाए फिर बोलना। नहीं, आपको इतना रेडी रखना है जैसे हम कोई भी जो हमारी मदर टंग बोलते हैं। क्या कभी आपने सोचा है आप उस चीज़ के लिए इतने परफेक्ट क्यों होते हैं? ऑन द स्पॉट आपके माइंड में कुछ भी आता है और आप बोल देते हैं। तो वो ही है, ये आपकी एक हैबिट तैयार करेगा कि जिस तरीके से आप मदर टंग में बोलते हैं कुछ भी चीज़ को करके ऑन द स्पॉट, वही चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी कि आप उस लैंग्वेज में सोचने के लिए तैयार हो जाएंगे। और always try to think in English to English. कभी भी ये मत सोचिए कि आप पहले हिंदी में सोचेंगे फिर इसको English में ट्रांसलेट करेंगे, नहीं, क्योंकि कई चीज़ें डिफरेंस होती है जब हम ट्रांसलेट करते हैं English टू हिंदी या हिंदी टू English. इसीलिए सिर्फ माइंड में जो कुछ भी आपको आता है, जो कुछ भी आपको आता है, चाहे टूटी फूटी आए, चाहे उससे रिलेटेड, रिलेटेड कुछ भी आए, तो आप उसको याद करिए और सिर्फ बोलिए, डोंट कॉपी। शायद ये भी बात ब-, बड़े बुजुर्ग ही कह के गए हैं, कभी भी किसी की कॉपी मत कीजिए, ठीक है, because we all are unique. God ने हमें सबको, हम सबको यूनिक बनाया है। हम अपने आप में एक इकलौते पीस हैं दुनिया के अंदर, ठीक है, हम जैसा कोई हो ही नहीं सकता, चाहे वो कितना भी कॉपी कर ले हमें, ठीक है। तो यहाँ पर जो कॉपी का मीनिंग है वो ये है कि जो कुछ भी हम पढ़ते हैं, चाहे वो वोकाबुलरी है, रीडिंग है, प्रोनाउंसिएशन है, सेंटेंस है, वर्ब है, पैराग्राफ है, तो हमेशा उसको जो है रट्टा मारने की कोशिश मत कीजिए, कॉपी करने की कोशिश मत कीजिए, उसको समझने की कोशिश कीजिए। क्योंकि रट्टा मारा हुआ चाहे क्रेम है, चाहे कॉपी है, चाहे कॉपी पेस्ट है या स्टफ है, ये सारी चीज़ें अगर आप ये सोचते हैं कि भाई जैसा लिखा हुआ वैसा का वैसा मुझे बोलना है, तो आप कभी भी नहीं बोल पाओगे जब तक आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे समझ के। वो भी आपको पहले समझना पड़ेगा कि उस पर्टिकुलर मीनिंग क्या है, उस वर्ड का मीनिंग क्या है, इसका प्रोनाउंसिएशन कैसा है, ये कौन से सिचुएशन में इसका चेंज होता है। जब तक आप समझ के नहीं पढ़ेंगे तो आप कभी भी नहीं सीख सकते कोई भी लैंग्वेज। तो आपको अगर English लैंग्वेज की हैबिट डालनी है अपने आप के अंदर, तो सबसे पहले आपको कॉपी की जो आदत है वो छोड़नी पड़ेगी और आपको हर काम समझ के करना पड़ेगा जो कुछ भी उसके अंदर आ रहा है। तो अगर आप उस चीज़ को समझ के करेंगे तो नो डाउट है आप उसको कभी भी नहीं भूलेंगे। आप चाहे कुछ भी सीखिए, चाहे रीडिंग है, राइटिंग है, अंडरस्टैंडिंग है, speaking है, वर्ब, सेंटेंस, फ्रेज, ईडियम, जो कुछ भी आप लर्न कर रहे हैं आप उसको समझ के पढ़िए, समझ के लर्न कीजिए, फिर उसको किस तरीके से डेली रूटीन के अंदर हम उसे यूज़ कर सकते हैं वो सिचुएशन क्रिएट कीजिए और उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप उस चीज़ को यूज़ कीजिए। जितना आप यूज़ करेंगे उतना ही आपकी जो लैंग्वेज स्किल है वो काफ़ी इम्प्रूव होगी।
Priority on good at. कहा जाता है हर इंसान अपने आप में एक यूनिक होता है, एक खूबी होती है, हर इंसान की एक पसंद होती है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है कि आपको कंसंट्रेट करना है, अटेंशन देना है उस चीज़ पर जिस चीज़ में आप परफेक्ट हैं, क्योंकि दुनिया में हर इंसान को गॉड ने एक यूनिक चीज़ दी है जिसमें वो परफेक्ट होता है और उसको वो चीज़ का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। हर इंसान अपने आप में एक खूबी रखता है। किसी पर्सन की टॉकेटिव होता है, कोई सिंसियर होता है, कोई स्पोर्टी होता है, कोई नोटी होता है। तो हर इंसान में अपनी अपनी एक खूबी होती है जिसमें वो परफेक्ट होता है। तो सबसे पहले आप अपनी उस खूबी को परखिए कि आप में कौन सी ऐसी चीज़ है जिस चीज़ में आप पक्के हो, जिस चीज़ फील्ड में आप एक्टिव हो, जिस फील्ड में आप बहुत अच्छे हो, उस चीज़ पे आप कंसंट्रेट कीजिए, अटेंशन कीजिए, फोकस कीजिए कि जिस चीज़ में आप गुड हैं उस चीज़ को आगे बनाइए। तो आप जो है, चाहे आप में रीडिंग परफेक्शन हो सकता है, writing, speaking, confidence level, sports level, जिस फील्ड में भी आप अच्छे हैं उस फील्ड को english में डालिए। जैसे सपोज कीजिए फॉर एग्जांपल, अगर आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, आपको स्पोर्ट्स खेलने का बड़ा शौक है, तो आप एंकरिंग सुनिए। आप जब कभी भी जो कोई भी एंकरिंग करता है वो किस तरीके से ग्रामर यूज़ करता है, सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज़ करता है, प्रोनाउंसिएशन यूज़ करता है, कौन सा ऐसा टेंस है जिसमें एंकरिंग की जाती है, तो ये सारी चीज़ें क्या है, आप एंकरिंग करना सीखिए। अगर आपको स्पोर्ट्स फील्ड में है, अगर आपको कहीं पे भी रिसेप्शनिस्ट बनना है तो आपको रिसेप्शन की english सीखनी पड़ेगी। तो जिस फील्ड में भी आपका इंटरेस्ट है, चाहे वो इंजीनियरिंग है, चाहे वो डॉक्टरी है, चाहे वो किसी भी फील्ड में है, तो उस फील्ड की आप वोकेबलरी सीखने की कोशिश कीजिए। जिस फील्ड में भी आप एक्सपर्ट हैं तो आपको उसकी english और वोकेबलरी इतनी परफेक्ट हो जाएगी कि उस फील्ड में आपको काम करने का बड़ा मज़ा आएगा। तो इसीलिए जिस फील्ड में आप एक्टिव हैं, जिस फील्ड में या जिस चीज़ में आप अच्छे हैं, उस चीज़ की आप ट्राई कीजिए english और उसको बहुत ज़्यादा जो है कॉन्फिडेंस के साथ यूज़ कीजिए। Can not become master in one day, ये बात अपने आप में ही परफेक्ट है कि दुनिया के अंदर कहा जाता है कि एक दिन में कभी भी हम कुछ भी नहीं सीख सकते, हमें हर बात के लिए पेशेंस रखना पड़ता है। तो यहाँ पे भी लैंग्वेज की अगर हम बात करें हैबिट की, तो लैंग्वेज की ये हैबिट है कि आप सोचते हैं कि आप मुझे तो english सीखनी है, कुछ ऐसी स्कीम बताओ यार कि मैं तो दो तीन दिन के अंदर ही सीख जाऊँ, या दो घंटे में सीख जाऊँ, या चार घंटे में आप सीख पाएंगे, वन वीक में सीख पाएंगे। नहीं, ये सिर्फ एक दिखावा है, टाइम पास है या माइंड डाइवर्ट की थिंकिंग है।
तो आपको क्या करना है, अगर रियल में वो चीज़ सीखनी है आपको बाय हार्ट, तो आपको थोड़ा वक्त लगेगा, आपको कछुए की चाल चलनी पड़ेगी। आपने बचपन में ज़रूर एक स्टोरी पढ़ी होगी कछुए की और एक खरगोश की। तो आप अगर सोचते हैं खरगोश की चाल चल के जो मैं जीत जाऊं तो वो हो नहीं सकता। आपको कछुए की चाल चलते हुए स्टेप बाय स्टेप सीखना है। पहले अल्फ़ाबेट सीखना है, फिर वर्ड सीखना है, फिर सेंटेंस सीखना है, फिर पैराग्राफ सीखना है और फिर आप अपने ही पैराग्राफ फुल जो है बना पाएंगे। तो उस चीज़ के लिए आपको क्या करना है, क्योंकि लैंग्वेज जो सीखने की होती है वो हम रेस की तरह नहीं सीख सकते, स्पीडली कभी भी नहीं सीख सकते। हम उसे हमेशा slowly slowly step by step सीखेंगे, क्योंकि जब तक हम किसी चीज़ की हैबिचुअल नहीं हो जाते आप कभी भी नहीं सीख सकते। अक्सर आपने सुना होगा, यार मेरी तो पता नहीं मुंह से english नहीं निकलती, बहुत कोशिश करता हूँ, बहुत कोशिश करती हूँ, लेकिन पता नहीं क्या यार english निकलती नहीं है मुंह से। तो वो क्यों नहीं निकलती? क्योंकि आप उस चीज़ के हैबिचुअल नहीं है। आपको अपने अंदर english को डालना पड़ेगा, आपको अपने माइंड में सेट करना पड़ेगा कि जब कभी भी मैं कुछ भी बोलूं तो मेरे मुंह से क्या निकलनी चाहिए, सिर्फ english, चाहे वो टूटी फूटी ही क्यों ना हो। क्योंकि बच्चे भी पहले तुतलाते हुए बोलते हैं, फिर थोड़ा फिर सही होते हैं, फिर परफेक्शन के साथ बोलते हैं। तो लैंग्वेज भी वही है। मदर टंग तो हम फैमिली के साथ रह के भी सीख सकते हैं, चाहे दुनिया की कैसी भी लैंग्वेज हो, लेकिन अगर हमें कोई अदर लैंग्वेज सीखनी हो तो उस चीज़ के लिए हमें अपने आप को ढालना पड़ेगा, हैबिचुअल होना पड़ेगा, उसको जो है अपने अंदर समेटना पड़ेगा, तभी हम जाके जो है बोल पाएंगे। अगर मैं किसी भी फिल्म की आपको स्टोरी पूछूं और अगर आपने वो देखी ही नहीं है तो आप मुझे कैसे एक्सप्लेन करेंगे? आपके माइंड में कुछ भी है, जब तक आपने देखा ही नहीं, आपके माइंड में वो चीज़ आई ही नहीं, तो आप कैसे बोलेंगे? इन द सेम वे अगर आप लैंग्वेज सीखना चाहते हैं तो आपको आप लैंग्वेज को अपने माइंड में डालना पड़ेगा, तब ही आप जाके उस चीज़ को सीख पाएंगे। इसीलिए ज़्यादा जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है कि हमें एक दिन में ही सीखना है, दो दिन में ही सीखना है, तो आप बोर हो जाएंगे, आपका मन उब जाएगा उस चीज़ के लिए कि नहीं मुझे तो अब सीखनी ही नहीं यार, पता नहीं मुझसे तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? आप स्टेप बाय स्टेप जो है सीखिए, पेशेंस रखिए। दुनिया में सब्र नाम की भी एक चीज़ बनी है, जिसमें सब्र होता है वही आगे जाके सक्सेसफुल होता है। Thank you for watching. I hope so you like this video. If you like my video, please hit the bell icon for more updating videos. Please subscribe NAZ PATHSHALA. I hope so ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। प्लीज़ आप अपनी हैबिट बनाइए english को सीखने के लिए। english इतनी भी मुश्किल नहीं है जितना आप लोग सोचते हैं, बस आपको अपने आप में थोड़ा सा चेंजेस करना है, तो आप थोड़ा सा चेंजेस कीजिए। Be habitual to speak english, चाहे टूटी फूटी ही बोलिए, लेकिन ट्राई कीजिए अपने घर पे। Keep practicing. I hope you like this video.
Take care, bye bye.